हे एवरीवन, हम में से बहुत सारे लोग ओट्स के रेगुलर रेसिपीज़ खा खा के बोर हो जाते हैं, तो इसके लिए आज मैं आपके लिए chicken और ओट्स के कॉम्बिनेशन में बहुत ही बढ़िया से नाश्ते की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ, जो कि अगर आप डाइट पर हैं तो भी आप इसको खाकर मज़े ले सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार होगी। बिना देरी किए चलिए जान लेते हैं रेसिपी को। और हाँ, रेसिपी को देखने से पहले चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही लगे बेल को दबा दीजिएगा, जिससे मेरे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। देखिए, इसको बनाने के लिए मैंने पहले ओट्स को लेकर एक कप जितने ओट्स को लेकर थोड़ा सा उनको बिना तेल डाले भून लिया है। बस दो मिनट के लिए भून कर उनको साइड में ले लिया था। और उसके बाद स्टोव पर पैन को रख के एक बड़े चम्मच जितने तेल को डाल के, तेल के गर्म होने के बाद एक बड़े साइज़ की प्याज को मैंने फाइनली चॉप करके डाल लिया है और इसका कलर थोड़ा सा गोल्डन होने तक पका लीजिए। और उसके बाद एक चम्मच जितने अदरक और लहसुन के पेस्ट को भी इसमें डालकर बस एक से दो मिनट के लिए पका लेने के बाद इसमें एक टमाटर को लेकर फाइनली चॉप करके डाल दीजिए। और उसके बाद इसको एक बार अच्छे से पका लीजिए दो मिनट के लिए। और उसके बाद यहाँ पर आप चाहे तो chicken का खीमा ले सकते हैं, या फिर इसमें ज़्यादा chicken आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़े से chicken से भी आपके ओट्स में बढ़िया सा मज़ा आ जाएगा। बस थोड़े से बोनलेस chicken के पीसेस को लेकर छोटे छोटे पीसेस में कट करके डालकर इसमें थोड़े से फाइनली चॉप किए हुए हरे धनिए, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और थोड़े से धनिया पाउडर और थोड़े से गरम मसाले को डालकर सारे स्पाइसेस को एक बार अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इस तरह से स्पाइसेस को एक से दो मिनट के लिए भून लेने के बाद इस पर लिड लगा लीजिए, ताकि हमारे जो टमाटर और स्पाइसेस सारे जो हैं वो अच्छे से पककर इनसे तेल जो है वो अलग हो जाए। अभी आप देख सकते हैं हमारा टमाटर जो है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी इसमें क्या कीजिए, बस थोड़े से दही को डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच जितने दही को डाल लिया है और उसके बाद फिर से अच्छे से मिक्स कर लीजिए सारी चीज़ों को। और उसके बाद अभी हमें इसमें पानी को डालना होगा। तो यहाँ पर एक कप जितने ओट्स मैंने लिए थे और उसके लिए मैंने इसमें एक बड़ी ग्लास जो आती है, एक बड़ी ग्लास पानी का इस्तेमाल इसमें किया है। पानी में जब इस तरह से उबाल आ रहा होगा तब जो रोट्स जो ओट्स हमने थोड़े से भून के रखे थे उनको इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद अभी ओट्स को ज़्यादा देर पकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनको तो हमने ऑलरेडी भून के रखा था। और उसके बाद इस पर लिड लगाकर इसका पानी जो है वो सारा एवॉपरेट होने तक पका लीजिए। और अगर आप चाहे तो इस पर और थोड़े से फ्रेशली चॉप किए हुए हरे धनिए को डालकर सर्व कर सकते हैं। अभी हमारे ओट्स बनके तैयार हैं, बहुत ही मज़ेदार होंगे। आप भी ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और आपको इसका स्वाद कैसे लगा, आपका फीडबैक जो है वो हमसे कमेंट के ज़रिए शेयर कर दीजिए।
रेसिपी अच्छी लगी हो तो रेसिपी को एक छोटा सा लाइक करके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर करके और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही लगे बेल को दबा दीजिएगा, जिससे मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। Thank you for watching.